जब हम content optimization की बात करते हैं तो हम नहीं देखा कि हम keyword research करते हैं लेकिन गूगल सिर्फ आपके keywords को ही नहीं देख रहा होता है वो पूरे content को देख रहा होता है इन पूरे content में हमने सिर्फ अपने keywords यूज नहीं करने हैं अच्छी SEO तब होती है जब आप keywords को यूज करते ही हैं जो के prominently हमने density उसकी maintain करनी है लेकिन आप अपने keywords को support करने के लिए कुछ related words भी use करते हैं वो related words basically LSI words किलाते हैं LSI का मतलब latent semantic index ये basically English की एक return जो है ये algorithm है कि वो जब Google मयर करता है आपको वो इस बात को understand करता है कि किस तरह से आपने एक चीज की बात की और उस चीज से दूसरी चीज जूड़ी विया लोग LSI को ये लेटन स्टमेंटिंग इंडेक्स इन words को confuse करते हैं synonyms के साथ synonyms का मतलब different है so for example हमारी mobile store की example में मैं अगर mobile marketplace या मैं mobile store की जगा अगर मैं mobile marketplace लिखूँ तो वो synonyms के तोर पर count हो सकता है तो एक word की जगा दूसरी word जगा ले सकता है लेकिन अगर मैं सिर्फ mobile phones की बात करूँ तो साथ जब आप बात करते है mobile phone की तो Google अतना understand करता है कि अगर आप mobile phones की बात कर रहे हैं तो उसमें Android की बात भी हो सकती है उसमें iOS की बात भी हो सकती है जब आप iOS की बात कर रहे हैं तो उसकी company यानि कि Apple की बात भी हो सकती है तो ऐसे keywords जो normally जो है वो एक दूसरे के साथ पाए जाते हैं उनको आप latent semantic index words बोलते हैं और ये important इसलिए हैं कि Google इस से भी judge करता है कि आपका page किस बारे में है So for example मैं आपको examples देता हूँ कि अगर आप बात कर रहे हैं mobile phones की तो जहाँ पर mobile phones की बात हुई वहाँ Android software की बात हुई वहाँ पर iOS की बात भी हो सकती है वहाँ पर Apple mobile phone की बात भी हो सकती है So mobile phone का मतलब यह है कि वह एक certain category से related है और certain category में कुछ words ऐसे हैं जो frequently use होते है Mobile phone से हट की हम apparel में बात करते हैं Garments में अगर आप देखें जहाँ कुर्ते की बात हो रही है तो वहाँ पजामे की बात भी हो सकती है So अगर आप सिर्फ कुर्ता बेच रहे हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आपने पूरे पेच वे अपर सरफ कुर्ता ही वर्ड बार बार यूस करना है आप कुर्ते के साथ आप Garments लिख सकते हैं आप पजामा लिखेंगे तो वह कुर्ता पजामा एक सेंस बनेगी Google को यह समझने में असानी होगी कि यह कुर्ता जो बात हो रही है इसमें किस तरह की या किस चीज की बात हो रही है एक और बड़ा confusing वर्ड है जिसको बोलते है जावा जावा अगर आप लिखे हैं तो जावा बेसिकली इंडोनेशिया में एक आईलेंड का नाम भी है जावा एक language भी है जिसको जावा स्किप या जावा दोनों बोलते हैं और फिर जावा काफी भी है जो के लोग पीते हैं जावा जब कोई लिखे है तो गूगल कैसे understand करें कि जावा लोगों ने कौन सा सरच किया है इसी problem को solve करने के लिए गूगल बाकी words को भी देखता है जब आप जावा लिखेंगे अगर वो island की बात हो रही है तो आप tourism भी लिखेंगे जब आप tourism लिखेंगे तो गूगल समझ जाएगा कि यह जावा मेसी के लिए इंडोनेशिया में जो जावा आइलेंड है उसकी बात हो रही है लेकिन अगर आप for example जावा के साथ language बात करेंगे coding की बात करेंगे, programming की बात करेंगे तो गूगल यह समझ जाएगा कि यह जो जावा है यह basically जावा language है जो के computer programming की एक language है जिसमें program लिखे जाते हैं और इसी तरह से अगर आप जावा के साथ coffee की बात करें पीने की बात करें तो गूगल समझ सकेगा कि जावा जो है यह coffee वाला जावा है ना कि कोई और जावा है तो हमने यह make sure करना है कि अगर हम mobile phone की बात कर रहे हैं तो हम कोशिश यह करें कि हम उसके मिलते जुलते LSI keywords भी निकालें और जो है ना उनको हम उन page reads के ओपर use करें मुझे पता है अब आप यह पूशेंगे कि LSI keywords निकालते कैसे हैं तो मैं आपके लिए उसके लिए भी एक हमने टूल धोड़ना होगा है जो मैं चाहूँगा कि अगर आप उसको यूज़ करेंगे तो आप LSI keywords उसमें से निकाल सकते हैं तो इस तूल का नम LSI Graph है यह एक paid टूल है लेकिन यह कुछ free searches देता है इसके लावा आप और भी टूल यूज़ कर सकते हैं लेकिन मैं आपको live demo इसी टूल का भी दिखाता हूँ ताके आपको यह समझ आजे किस तरह से आप इस टूल को यूज़ करते हुए related keywords यहनि के LSI keywords निकाल सकते हैं जैसे कि हम इस screen पर देख सकते हैं कि मैंने LSI Graph की website विज़िट की है आप यह विज़िट कर सकते हैं LSI Graph.com से और जब मैं इसके वपर जाऊंगा तो मैं यहां पर अपना keyword लिखूंगा जो कि mobile phone है आप यहां पर जो भी keyword लिखेंगे उसके गेंस्ट वो आपको searches दिखाएगा कि कौन से related keywords आप यूज़ कर सकते हैं इसका मैं verify करने के लिए यहां पर click करूँगा जब आप इसको verify कर लेंगे तो आप जहां से generate का button प्रस करेंगे तो वो mobile phone के गेंस्ट एक analysis करेगा और वो आपको बताएगा कि इस word के साथ normally और कौन कौन से word use हो सकते हैं जैसे कि आप मेरे screen पर देख सकते हैं कि अगर मैंने mobile phone लिखा तो वो मुझे possibly LSA keywords दिखा रहा है जिसमें how to make a mobile, Samsung mobile, Samsung phone, mobile phones for sale, cheap mobiles मतलब different words जो almost एक जो से के साथ use होते हैं वो सब दिखा रहा है अगर आप सक्रोल करते जाएंगे तो काफी आपको details में ये information मिल जाएगी तो आप कोशिश ये करें कि जब आपको page पे mobile phone के games optimize कर रहे हो page तो उसमें ये words भी use करें जैसे कि आपने देखा कि LSA graph के जरिये मैंने related words निकाले जो कि LSA keywords कहलाते हैं और मैं अगर अगर अपना page mobile phones के games optimize करूँगा तो मैं चाहूँगा कि मैं इन keywords को भी use करूँ ताकि Google को ये understanding हो जाए कि अगर मैं mobile phones की बात कर रहा हूँ तो मैं mobile phones related और भी words उस पे use कर रहा हूँ ये natural behavior में भी ऐसा ही होता है और Google भी चाहता है कि अगर आप इसको बिल्कुल natural way में optimization करें तो वह भी आपको पसंद करेगा वह भी आपको penalize या penalty नहीं डालेगा क्योंकि उसको ये लगता है कि अगर आप ज़्यादा जोर लगाएंगे अगर आप जबरसी करेंगे content में keyword डालने की तो हो सकता है कि वह आपको पसंद करें और वह आपको penalize करें यह नहीं कि आपकी ranking drop कर दें आपने धियान डखना है कि जब आप कोई भी keyword यूज करें उसके आप LSE words भी निकाल लें कोई भी आप free tool यूज कर सकते हैं और उस तरह से आप LSE words यूज करके अपने page में उसको उसी तरह से optimize कर सकते हैं